हेलो स्टूडेंट, Education 24 में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे BA में kaise likhen। इस वीडियो के अंदर हम लोग BA में लिखने का सही तरीका जानेंगे। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और सब कुछ डिटेल में जानते हैं। तो BA परीक्षा में लिखने का सही तरीका ये है कि अगर आपको किसी भी प्रश्न का उत्तर लिखना है तो उसके लिए क्या करना है कि आपकी जो कॉपी होती है आपको ऊपर से एक लाइन छोड़ना है। सबसे पहले आपको ऊपर से एक लाइन छोड़ना है और एक लाइन छोड़ने के बाद नीचे से आपका जो दूसरी लाइन होता है आपको दूसरे लाइन से कुछ भी लिखना शुरू करना है। चाहे आप यहाँ पे खंड संख्या लिख रहे हो या फिर कोई प्रश्नोत्तर संख्या लिख रहे हो या फिर कोई प्रश्न का उत्तर लिख रहे हो, आपको जो कुछ भी लिखना है आपको दूसरे लाइन से लिखना है, आपको पहले लाइन से नहीं लिखना है। इस बात को आप याद रखिएगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने जान लिया कि सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको एक लाइन छोड़ना है, उसके बाद से दूसरे लाइन से आपको लिखना शुरू करना है। अब आगे जानते हैं कि दूसरे लाइन में आपको क्या करना है। तो सबसे पहले आपको सही तरीके से प्रश्न संख्या या फिर प्रश्नोत्तर संख्या लिखना सीखना है। तो प्रश्न संख्या लिखने का सही तरीका यह है कि यहाँ पे आपको प्रश्न नंबर ना लिख करके, यानी कि प्रश्न संख्या ना लिख करके यहाँ पे आपको डायरेक्ट प्रश्नोत्तर संख्या लिखना है। जिस तरीके से यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या एक लिखा गया है। तो आपका जो भी प्रश्नोत्तर संख्या है, जैसे मान लीजिए कि अगर आपका प्रश्नोत्तर संख्या दो है तो यहाँ पे आपको प्रश्नोत्तर संख्या दो लिखना है। अगर आपका प्रश्नोत्तर संख्या चार है या फिर प्रश्नोत्तर संख्या तीन है तो यहाँ पे आपको प्रश्नोत्तर संख्या तीन या चार लिखना है। यानी कि आपको यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या लिखना है, न कि यहाँ पे आपको प्रश्न लिखना है। क्योंकि यहाँ पे अगर आप प्रश्न लिखेंगे तो साइड में आपको उत्तर लिखना पड़ेगा, इसलिए आपको क्या करना है, इसलिए आपको यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या लिखना है। और प्रश्नोत्तर संख्या लिखने के बाद यहाँ पे आपका जो भी प्रश्नोत्तर नंबर है या फिर जो भी प्रश्न संख्या है यहाँ पे आपको प्रश्न संख्या साइड में लिख देना है। और बीच में आपको ये जो चिन्ह दिख रहा है इस चिन्ह को हम लोग बोलते हैं योजक चिन्ह। तो बीच में आपको हमेशा योजक चिन्ह लगाना है, यहाँ पे कोई भी आपको तीर का निशान नहीं बनाना है। उसके बाद से जब आप प्रश्नोत्तर संख्या लिख लेते हैं तो उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आपको एक दो तीन कम से कम आपको तीन लाइन छोड़ना है नीचे। और तीन लाइन नीचे छोड़ने के बाद क्या करना है, यहाँ पे आपको उत्तर लिखना शुरू करना है। तो यहाँ पे हम लोगों ने तीन लाइन छोड़ दिया है और तीन लाइन छोड़ने के बाद क्या करना है हमको, यहाँ पे सबसे पहले आपका जो भी हेडिंग है या फिर जो भी उत्तर है आपको इस तरीके से अगर हेडिंग है तो इस तरीके से आपको ब्लैक पेन से हेडिंग लिखना है। और हेडिंग लिखने के बाद क्या करना है, वैसे तो जो आपका प्रश्न रहेगा प्रश्न भी आपका ब्लैक पेन से रहेगा, उसके बाद से आपका हेडिंग भी ब्लैक पेन से रहेगा, बाकी आपको उसके अंदर जो रहेगा वो आपका ब्लैक पेन से नहीं रहेगा, बाकी आपका ब्लू पेन से रहेगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पे हम लोगों ने संक्षेपण लिखा, यानी कि पहला हेडिंग लिखा। तो यहाँ पे हेडिंग लिखने के बाद क्या करना है, यहाँ पे आपको नीचे अंडरलाइन देना है और अंडरलाइन देने के बाद क्या करना है, यहाँ पे आपको विवरण चिन्ह का प्रयोग करना है। ये जो चिन्ह आप देख रहे हैं इस चिन्ह को हम लोग बोलते हैं विवरण चिन्ह। तो यहाँ पे आपको हेडिंग लिखने के बाद हमेशा विवरण चिन्ह का प्रयोग करना है। और उसके बाद से आगे आपका जो उत्तर है इस तरीके से आपको राइटिंग बैठा करके अच्छे तरीके से आपको लिखना शुरू करना है। कोई भी काटपीट नहीं करना है या फिर कोई भी गंदगी आपको नहीं फैलाना है, आपको साफ सुथरे तरीके से लिखना है ताकि आपकी राइटिंग अच्छी हो और आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिल सके। अगर लिखते समय आपसे कोई शब्द गलत हो जाता है तो आपको क्या करना है, वहाँ पर आपको काटपीट नहीं करना है, बल्कि इस तरीके से आपको एक लाइन खींच देना है बीच में और बीच में लाइन खींच करके आपको छोड़ देना है। इससे क्या होगा कि आपका जो गलती रहेगा ज़्यादा हाईलाइट नहीं होगा और एग्जामिनर की नज़र में नहीं आएगा, और एग्जामिनर की नज़र में अगर आ भी जाएगा तो आपका नंबर नहीं कटेगा।
तो इस तरीके से आपको राइटिंग बैठा करके लिखना है। उसके बाद से आगे आपको क्या करना है कि ये आपका मेन हेडिंग हो गया। मान लीजिए कि ये आपका मेन हेडिंग है, क्योंकि पहला हेडिंग है तो पहला हेडिंग हमेशा मेन हेडिंग होता है, तो ये आपका पहला हेडिंग हो गया। तो जब आप पहला हेडिंग लिख लेते हैं उसके बाद से अगर किसी भी हेडिंग के अंदर आपका पॉइंट आता है तो मैं आपको बता दूं कि जो मेन हेडिंग होता है, दो मेन हेडिंग के अंदर आपको कम से कम एक लाइन छोड़ना है और जो आपका पॉइंट होता है पॉइंट के अंदर आपको कोई भी लाइन नहीं छोड़ना है। जैसे नीचे मैं आपको दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे हम नीचे देखिए, यहाँ पे जो भी लिखा गया है, अब देखिए ये आपका जो मेन हेडिंग है, यहाँ पे आपका पहला हेडिंग हो गया संक्षेपण। अब संक्षेपण के आगे कर जाएंगे तो यहाँ पे नीचे आपका लिखा गया है, इसके अंदर एक आपका पॉइंट आ गया है संक्षेपण का अर्थ एवं परिचय। तो ये आपका जो पॉइंट आया है इसके बीच में अगर देखेंगे तो कोई भी लाइन नहीं छोड़ा गया है। तो कोई भी लाइन क्यों नहीं छोड़ा गया है, तो मैंने आपको बता दिया है कि जो लाइन छोड़ना है आपको दो मेन हेडिंग के बीच में छोड़ना है। बाकी अगर आपका कोई पॉइंट आता है छोटा मोटा, तो छोटे मोटे पॉइंट के अंदर आपको कोई भी लाइन नहीं छोड़ना है, नहीं यहाँ पे आपको कोई विवरण चिन्ह का प्रयोग करना है। यहाँ पे आपको सिंपल अगर कोई छोटा मोटा पॉइंट है तो यहाँ पे आपको ब्लैक पेन से पॉइंट को लिख देना है। उसके बाद से सामने आपको इस तरीके से योजक चिन्ह का प्रयोग करना है और उसके अंदर आपको अपना आंसर लिखना शुरू कर देना है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि आपका जो है ये आपका मेन हेडिंग हो गया संक्षेपण और इसके अंदर जो है कि आपका एक पॉइंट आ गया है, पॉइंट का नाम है संक्षेपण का अर्थ एवं परिचय। तो इसके बीच में कोई भी लाइन नहीं छोड़ा गया है। उसी तरीके से आप आगे देखिए, यहाँ पे आप आगे देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका दूसरा मेन हेडिंग आ गया है। तो यहाँ पे जैसे ही मेन हेडिंग आया है यहाँ पे बीच में एक लाइन छोड़ दिया गया है, क्योंकि यहाँ पे आपका पहला हेडिंग यहाँ से शुरू हुआ था तो मेन हेडिंग आपका संक्षेपण था। उसके बाद से आपका जो दूसरा मेन हेडिंग है यहाँ पे आपका दूसरा मेन हेडिंग हो गया संक्षेपण की पद्धति। तो जैसे ही संक्षेपण की पद्धति आपका मेन हेडिंग आया है तो यहाँ पे मेन हेडिंग आने की वजह से क्या किया गया है, बीच में एक लाइन छोड़ा गया है। तो आपको क्या करना है कि जब भी आपका मेन हेडिंग आएगा आपको मेन हेडिंग आने पे एक लाइन छोड़ना है और एक लाइन छोड़ने के बाद आगे आपका जो भी उत्तर है आपको लिखना शुरू करना है। और जो भी आपका छोटा छोटा पॉइंट रहेगा, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका मेन हेडिंग हो गया और यहाँ पे छोटे छोटे पॉइंट आ गए। जैसे पहला पॉइंट है आपका वाचन, उसके बाद से दूसरा पॉइंट आपका आ गया महत्वपूर्ण अंश रेखांकन, उसके बाद से तीसरा आपका नीचे जाएंगे तो तीसरा आपका पॉइंट आ गया है अनुच्छेद योजना। तो जो भी छोटे छोटे आपके पॉइंट आते हैं तो मैंने आपको बताया कि छोटे छोटे पॉइंट के बीच में कोई भी लाइन नहीं छोड़ना है, बस आपको मेन हेडिंग के बीच में लाइन छोड़ना है। इस बात को आप याद रखिएगा। तो आप देख सकते हैं कि आपका मेन हेडिंग है तो मेन हेडिंग के बीच में एक लाइन छोड़ा गया है, लेकिन उसके बाद से जो भी पॉइंट आया है पॉइंट के बीच में कोई भी लाइन नहीं छोड़ा गया है। तो एग्जाम में आपको क्या करना है कि इसी तरीके से आपको लिखना है। आपको क्या करना है कि जो भी आपका पॉइंट रहेगा पॉइंट के बीच में कोई भी लाइन नहीं छोड़ना है, सिंपली आपको ब्लैक पेन से लिखते जाना है। उसके बाद से यहाँ पे आपको विवरण चिन्ह का भी प्रयोग नहीं करना है, सिंपली आपको योजक चिन्ह लगा देना है और जो भी आपका नंबर रहेगा यहाँ पे सामने नंबर लिख देना है। ये लिखने का सही तरीका होता है। इस तरीके से आपको छोटे छोटे पॉइंट को या फिर हेडिंग को आपको लिखना है। उसके बाद से आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं कि इस तरीके से लिखना है आपको। उसके बाद से आगे देखिए, इसके अंदर आपका पांच छोटे छोटे पॉइंट था, ये पांच पॉइंट हो गया। उसके बाद से आगे देखिए तो यहाँ पे फिर से आपका मेन जो है कि मेन हेडिंग शुरू हुआ है।
इसके आगे देखेंगे तो यहाँ पे मेन हेडिंग आपका शुरू हुआ है। तो मेन हेडिंग शुरू होने पे क्या किया गया है, यहाँ पे बीच में एक लाइन छोड़ा गया है, उसके बाद से यहाँ पे आपका मेन हेडिंग लिखा गया है। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखिए आपका मेन हेडिंग है। फिर उसके बाद से देखिए यहाँ पे आपका जो है कि पॉइंट शुरू हो गया है। जो आपका मेन हेडिंग था इसके अंदर आपका पॉइंट शुरू हो गया है। तो जो भी आपका पॉइंट शुरू हुआ है उसके बीच में कोई भी लाइन नहीं छोड़ा गया है। तो लाइन को जो है कि आपको याद रखना है कि लाइन जो है हमेशा दो मेन हेडिंग के बीच में छोड़ना है, अन्यथा जो भी आपका छोटा छोटा पॉइंट होता है दो पॉइंट के बीच में आपको लाइन नहीं छोड़ना है, सिंपली आपको लिखते जाना है और उसके अंदर आपको उत्तर लिखते जाना है, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखिए आपका दूसरा पॉइंट आ गया संक्षिप्तता। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए यहाँ पे आपका तीसरा पॉइंट आ गया। फिर उसके बाद आगे देखिए यहाँ पे आपका चौथा पॉइंट आ गया। और एक बात और याद रखना है कि जो भी आपको लिखना है आपको राइटिंग बैठा करके लिखना है, शब्दों के बीच में ज़्यादा गैप नहीं छोड़ना है, उसके बाद से कोई भी काट पीट नहीं करना है, उसके बाद से हेडिंग के अंदर कोई भी स्टार नहीं बनाना है, नहीं आपको तीर का निशान बनाना है। इन गलतियों से आपको बच के रहना है, क्योंकि अगर आप गलतियाँ ज़्यादा करेंगे तो नंबर ज़्यादा कटेगा, अगर आप कोई भी गलती नहीं करेंगे तो नंबर नहीं कटेगा, बिल्कुल भी नहीं कटेगा। बहुत सारे लोग कहते हैं कि गलती न करने पर भी नंबर कटता है, लेकिन मैं कहता हूँ कि अगर आप गलती नहीं करते हैं तो आपका नंबर नहीं कटता है, बल्कि एग्जामिनर आपको एक या दो नंबर बढ़ा करके दे देते हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका चौथा पॉइंट हो गया, फिर आगे आपका पाँचवा पॉइंट आ गया। फिर आगे देखते हैं, आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अगर कोई छोटा छोटा पॉइंट आता है, देखिए यहाँ पे छोटा पॉइंट है उदाहरण, तो इसके बीच में भी कोई लाइन नहीं छोड़ा गया है। बिल्कुल फ्रेश आपको लिखना है, कोई भी गलती आपको नहीं करना है, कोई भी काटपीट नहीं करना है, साफ सुथरे तरीके से लिखना है ताकि एग्जामिनर को लगे कि अच्छे तरीके से लिखा गया है और आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर दे। यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे फिर से आपका मेन हेडिंग आ गया है। तो मेन हेडिंग जैसे ही आया है, यहाँ पे मेन हेडिंग आने पे यहाँ पे क्या किया गया है, एक लाइन छोड़ा गया है और यहाँ पे लास्ट में निष्कर्ष लिखा गया है। और निष्कर्ष लिखने के बाद क्या किया गया है, अब जैसे निष्कर्ष आप लिख लेते हैं तो आपके क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट हो जाता है। देखिए यहाँ पे निष्कर्ष लिखा गया है, तो निष्कर्ष लिखने पे आपका जो क्वेश्चन है उसका आंसर कंप्लीट हो गया है, यानी कि यहीं तक आपका आंसर है। यहाँ पे आप काउंट करेंगे तो यहाँ पे आपका एक पन्ना हो जाएगा, फिर दो पन्ना हो जाएगा, फिर उसके बाद से तीन पन्ना हो जाएगा और ये आधा पन्ना यानी कि साढ़े तीन पन्ना हो जाएगा। तो साढ़े तीन पन्ना का मतलब क्या हो जाएगा, सात पेज हो जाएगा। यहाँ पे ध्यान समझिए, साढ़े तीन पन्ना का मतलब हो जाएगा सात पेज। तो यहाँ पे ये लॉन्ग क्वेश्चन है, तो लॉन्ग क्वेश्चन के आंसर सात पेज में लिखा गया है। तो आपको एग्जाम में क्या करना है कि जो भी लॉन्ग क्वेश्चन आपका होता है, लॉन्ग क्वेश्चन को हमेशा कम से कम छः से छः से सात पेज के अंदर आपको लिखना है, इससे कम में आपको नहीं लिखना है। लॉन्ग क्वेश्चन है तो आपको कम से कम कोशिश करना है कि छः पेज के अंदर लिखें और छः पेज में आपसे अच्छे तरीके से अगर लिखेंगे तो आपको अच्छा नंबर मिल जाएगा। तो जैसे ही आपका निष्कर्ष आया है, मान लीजिए कि आपका एक क्वेश्चन के आंसर खत्म हो गया, ये लॉन्ग क्वेश्चन है तो लॉन्ग क्वेश्चन में आपका एक क्वेश्चन के आंसर खत्म हो गया। फिर उसके बाद आगे अगर आपको लिखना है तो आगे क्या करना है आपको, आगे यहाँ पे फिर से आपको अब देखिए नीचे यहाँ पे कितने लाइन बचा है, तो नीचे यहाँ पे कम से कम चार या पाँच लाइन छः लाइन बचा हुआ है। तो अगर कोई आंसर आपका खत्म होता है जिस भी पेज पे खत्म होता है और उसके नीचे आपका अगर तीन लाइन चार लाइन पाँच लाइन छः लाइन बचता है तो उसके नीचे से आपको लिखना शुरू नहीं करना है। ये नहीं कि यहाँ पे खत्म हो गया और यहाँ से हम प्रश्नोत्तर संख्या दो लिख करके लिखना शुरू कर देंगे, ऐसा आपको नहीं करना है। अगर नीचे आपका चार से पाँच लाइन बचता है तो आपको क्या करना है, उसको छोड़ देना है। उसके बाद से दूसरे पेज से जो नया क्वेश्चन होता है, नया क्वेश्चन हमेशा दूसरे पेज से स्टार्ट करिए, अन्यथा अगर आपका कम से कम चार लाइन से अगर अधिक बचा हुआ है, चार लाइन से या पाँच लाइन से अगर अधिक बचा हुआ है तब तो आप इसके नीचे लिख सकते हैं, लेकिन अगर चार पाँच लाइन से ज़्यादा नहीं बचा हुआ है, यानी कि अगर आपको लगता है कि ज़्यादा नहीं है, जैसे आप आप देख सकते हैं यहाँ पे ज़्यादा नहीं बचा हुआ है, तो अगर आपको लगता है कि ज़्यादा नहीं बचा हुआ, बस बहुत कम बचा हुआ है, तो इसके नीचे आपको नहीं लिखना है, इसको छोड़ देना है और दूसरे पेज पर आपको दूसरा क्वेश्चन लिखना है। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दूसरा पेज आ गया, तो यहाँ पे प्रश्नोत्तर संख्या आपको दो लिखना है और फिर से यहाँ पे आपका जो प्रश्न का उत्तर है आपको लिखना शुरू करना है। नियम वही रहेगा, आपको सबसे पहले ऊपर से एक लाइन छोड़ना है, फिर उसके बाद से प्रश्नोत्तर संख्या लिखना है, फिर यहाँ पे योजक चिन्ह देना है, जो भी नंबर है नंबर देना है, यहाँ पे अंडरलाइन देना है, फिर यहाँ से एक दो तीन लाइन छोड़ना है और यहाँ से लिखना शुरू करना है। इस बात को आपको याद रखना है। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो के अंदर आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। एक बात आपको हमेशा याद रखना है कि आपको जल्दीबाजी में कभी नहीं लिखना है, आपको राइटिंग बैठा करके लिखना है ताकि एग्जामिनर को अच्छे से समझ में आ जाए कि आप क्या लिखे हैं और आपको अच्छा खासा नंबर मिल जाए। तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you.